नमस्कार दोस्तों, 28 सितंबर 2021 के daily the Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। चार इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स मैं आज आपके साथ डिस्कस करूंगा। एक बात मैं आपको पहले बता दूं, आज चैनल मेंबर्स का स्वागत मैं सुबह की करंट अफेयर्स की video में ऑलरेडी कर चुका हूं, तो मैं यहां पे नहीं कर रहा हूं। तो चैनल मेंबर्स का स्वागत करंट अफेयर्स की जो video है डेली न्यूज एनालिसिस वाली, जो कि ऑलरेडी अपलोड हो चुकी है दो घंटे पहले, उसमें मैं कर चुका हूं। तो पहला आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे, Quad could end up running out of steam. देखिए, ये जो AUKUS नाम का प्लेटफॉर्म आया है ऑस्ट्रेलिया, यूके, यूएस का, इसके आने से हो ऐसा रहा है कि AUKUS भी इंडो पैसिफिक के कंसेप्ट में डील करता है। हालांकि अगर आप यूके की बात करो, यूनाइटेड किंगडम, तो United Kingdom technically Pacific Ocean के आसपास के इलाकों में नहीं आता है, यूके आपका अटलांटिक के बगल में, लेकिन फिर भी इस AUKUS के जो डायमेंशंस हैं वो काफी हद तक इंडो पैसिफिक में डील करते हैं। तो AUKUS के एक लिमिट से ज्यादा स्ट्रांग होने में QUAD कमजोर पड़ जाएगा, ऐसा इस आर्टिकल में बताया जा रहा है। तो आगे आने वाले समय में QUAD AUKUS के सामने कैसे कमजोर पड़ सकता है, और अगर QUAD कमजोर पड़ा तो इंडिया भी कमजोर पड़ेगा। इस व्यू पॉइंट को यहां पे समझने की कोशिश करेंगे। नेक्स्ट, ये जो पंजाब में आपके चरणजीत सिंह चानी साहब सीएम बने, इसको लेके दो तीन बातें बताई गई, इंपॉर्टेंट नहीं लगी, मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूं। पीएम मोदी की स्पीच से रिलेटेड एक आर्टिकल है यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का, सारे पॉइंट्स मैं ऑलरेडी आपको एक अलग video में बता चुका हूं, करंट अफेयर्स और एडिटोरियल में इसकी बात हो चुकी है, सब कुछ रिपीटेड है, तो I will not discuss it. एक टॉपिक इंपॉर्टेंट है और वो है यहाँ पे साइक्लोनिक स्टॉर्म्स। देखिए, इसके बारे में भी बात हुई है, बट पिछले दस पंद्रह दिन से ये न्यूज में ज्यादा नहीं है। तो अभी आपको पता ही है कि साइक्लोन गुलाब आया है। अभी साइक्लोन गुलाब ने उतनी तबाही नहीं मचाई है, लेकिन फिर भी साइक्लोन गुलाब is a, आप कह सकते हो, पोटेंशियल वार्निंग। पोटेंशियल वार्निंग क्यों है ये समझिए, आ कब रहा है? सितंबर में आ रहा है। सितंबर में देश के बहुत से हिस्सों में थोड़ी बहुत ठंड पड़ने लगती है। ऐसे समय पे एक लो प्रेशर डिप्रेशन बनना आपका बे ऑफ बंगाल में, जो कि साइक्लोन ले आए, ये भाई एक अच्छा साइन नहीं है। क्योंकि साइक्लोन लो प्रेशर सिस्टम्स होते हैं जो कि इंटेंस गर्मी की वजह से बनते हैं, और अगर सितंबर के महीने में इस प्रकार के साइक्लोन आने लगेंगे तो future when it comes to climate change and when it comes to September cyclone ही थोड़ा खतरनाक हो सकता है। और कौन-कौन से साइक्लोन्स आए हैं, कैसे ये हमें खतरा पहुंचाते हैं, दो तीन और एक्स्ट्रा पॉइंट्स हैं, उसको भी हम इस पर्टिकुलर आर्टिकल में देखेंगे। नेक्स्ट आर्टिकल जो मैं डिस्कस करूंगा, अच्छा ये एक छोटा सा आर्टिकल एक्चुअली में इंदिरा नूई जी, इंदिरा नूई जी के बारे में आपको पता होना चाहिए, ये पेप्सीको की सीईओ बन रह चुकी हैं, ठीक है, काफी इन्फ्लुएंशियल आप कह सकते हैं कि ना इंडियन वुमेन जिन्होंने पूरी दुनिया में वुमेन एम्पावरमेंट का एग्जाम्पल सेटअप किया, उसमें इंदिरा नूई जी का एक नाम आता है। उन्होंने अपनी किताब लिखी है my life in full, work family and future. तो यहाँ पे बता रखा है इनकी जर्नी कैसे, आप चाहो तो पढ़ सकते हो, एग्जाम्स पर्सपेक्टिव से तो इंपॉर्टेंट नहीं है, बट हाँ एक वुमेन एम्पावरमेंट के पर्सपेक्टिव से ओवरऑल, ठीक है ना, जो जिस तरीके से सोसाइटी में वुमेन का रोल समझा जाता है उस प्रकार से दो तीन व्यू पॉइंट दिए हुए हैं। जैसे कि एंड में एक बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी बताई यहाँ पे इंदिरा नूई जी ने कि जब इनको पेप्सी को का सीईओ अपॉइंट किया गया तो अपने घर पहुंची और अपनी माँ को बता नहीं थी, तो उनकी माँ ने बोला कि जाओ पहले दूध खरीद के लाओ। जब ये दूध खरीद के वापस आई तो उन्होंने अपनी माँ से बोला कि मैं पेप्सी को की सीईओ बन चुकी हूँ। तो इनकी माँ ने इनसे बोला कि तुम घर में वाइफ हो, माँ हो, तो अपना पेप्सी को की सीईओ का ताज गैरेज में जब गाड़ी खड़ी करती हूँ वहां छोड़ के आया करो। तो इस प्रकार के अपने व्यू पॉइंट्स यहाँ पे इंदिरा नूई जी ने दे रखे हैं। तो जो एस्पायरिंग वुमेन्स हैं वो चाहें तो इस आर्टिकल को पढ़ सकती हैं, हालांकि इसमें एग्जाम्स पर्सपेक्टिव से उतना इंपॉर्टेंट कुछ लगा नहीं मुझे। नेक्स्ट बात करते हैं, हाँ इंस्पिरेशन के पर्सपेक्टिव से बहुत कुछ है, खासकर वुमेन इंस्पिरेशन के पर्सपेक्टिव से। नेक्स्ट बात करते हैं measuring regional diversity, national institute ranking framework. देखिए ये पर्टिकुलर आर्टिकल लिखा किसने, तो इसको लिखा है हुसैन अनीस खान ने। ये लॉयर हैं और रिसर्च फेलो हैं Vidhi centre for legal policy new Delhi की। अभी खान साहब यहाँ क्या बोल रहे हैं, इनका बोलना है कि देखिए नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग फ्रेमवर्क में जो मेथोडोलॉजी है इंस्टीट्यूशंस को रैंकिंग करने की, उसमें बहुत सारे अलग-अलग फैक्टर्स को इंपॉर्टेंस दी जाती है। उसमें एक फैक्टर है आपका रीजनल डाइवर्सिटी का फैक्टर, और रीजनल डाइवर्सिटी के फैक्टर को गलत प्रकार से इस्तेमाल किया जाता है नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग फ्रेमवर्क में। और इसके लिए दो यूनिवर्सिटीज के भी एग्जाम्पल दिए इन्होंने, एक है जामिया मिलिया इस्लामी नई दिल्ली वाली यूनिवर्सिटी और एक है national law school for India university NLSIU जो कि बेंगलुरु में है। तो अच्छे व्यू पॉइंट्स यहाँ पे खान साहब के, तो इसको भी हम लोग देखेंगे। नेक्स्ट बात करते हैं रिवाइटलाइजिंग PM-KUSUM। अब ये जो PM-KUSUM स्कीम है, ये गवर्नमेंट का जो कमिटमेंट था ना सोलर पंप अडॉप्शन का, कि भाई सोलर प्लांट्स लोकल लेवल पे लगा के फार्मर्स की जो इलेक्ट्रिसिटी की ग्रिड वाली इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन इसको कम करवाओ, और जो भी सोलर पंप है उन सोलर पंप को सोलर पावर से चला के ओवरऑल हम अपने कार्बन एमिशंस को भी कम कर लेंगे, ठीक है, ये किसानों की जेब से पैसा भी कम निकलेगा, पानी भी जो अंडरग्राउंड वाटर है थोड़ा सही तरीके से इस्तेमाल होगा। तो इस PM-KUSUM स्कीम की रिवाइटलाइजेशन के ऊपर यहाँ पे कुछ पॉइंट्स बताए गए, तो इन पॉइंट्स को हम लोग यहाँ पे देखेंगे। तो पोटेंशियली इतने टॉपिक्स के ऊपर यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं। शुरुआत किससे करेंगे, तो शुरुआत हम लोग करेंगे आपका मेजरिंग रीजनल डाइवर्सिटी से, national institute ranking framework calculation regional diversity in educational institutions in inaccurate. देखिए मैं बोलूंगा कि यहाँ पे जो व्यू पॉइंट बता रहे हैं ये व्यू पॉइंट्स काफी अच्छे हैं। देखते हैं क्या क्या यहाँ पे बताया गया। video पे लाइक का बटन जरूर दबा देना अगर अब तक आपने इस video को सब्सक्राइब नहीं किया है। अगर आप फर्स्ट टाइम है तो सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। अगर आप फर्स्ट टाइम है तो एक बार Playlist में जाके आप देख सकते हैं कि मैंने कौन-कौन सी टॉपिक्स पे Playlist बना रखी है। इंस्टाग्राम पे चाहे तो फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पे आपको मैं चैनल से रिलेटेड अपडेट्स देता रहता हूँ, इसलिए मैं बोलता हूँ कि आप इंस्टाग्राम और टेलीग्राम जरूर से ज्वाइन कर लो। ओके, शुरुआत करते हैं। ये जो NIRF की रैंकिंग है, अभी रिसेंटली ही एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स की रैंकिंग रिलीज हुई है 9 सितंबर को। एजुकेशन मिनिस्टर ने सिक्स्थ एडिशन रिलीज किया NIRF रैंकिंग का। ये मैंने आपके साथ डिस्कस भी किया था। मैंने आपको वहां पे बताया भी था कि जो NIRF की रैंकिंग होती है ये 5 पैरामीटर्स पे असेस की जाती है और हर 5 पैरामीटर के 1 से 5 सब पैरामीटर्स भी हैं। तो NIRF की रैंकिंग के लिए 5 पैरामीटर्स और हर 5 पैरामीटर के कुछ सब पैरामीटर्स हो सकते हैं 1 से लेके 5 तक। अब इसमें से एक सब पैरामीटर के ऊपर बात हो रही है जो कि है रीजनल डाइवर्सिटी।
और इस रीजनल डाइवर्सिटी को आउटरीच एंड इंक्लूसिविटी भी बोला जाता है। आउटरीच एंड इंक्लूसिविटी नाम का जो पैरामीटर है उसका एक सब पैरामीटर है रीजनल डाइवर्सिटी। तो पांच पैरामीटर्स में से NIRF के एक है आउटरीच एंड इंक्लूसिविटी, और आउटरीच एंड इंक्लूसिविटी का एक सब पैरामीटर है जिसको आप बोलते हो रीजनल डाइवर्सिटी। और यहां पे ये बोल रहे हैं ऑथर कि ये जो सब पैरामीटर है ये बिल्कुल गलत है। NIRF रीजनल डाइवर्सिटी को गलत प्रकार से मेजर करता है, गलत प्रकार से कैलकुलेट करता है। कैसे देखते हैं। तो देखिए, रीजनल डाइवर्सिटी को कैलकुलेट करने के लिए NIRF में किया जाता है कि मान लीजिए किसी एक पर्टिकुलर स्टेट में कोई एक कॉलेज है, तो उस पर्टिकुलर कॉलेज में कितनी रीजनल डाइवर्सिटी है इस बात पे कैसे असेस किया जाएगा कि उस स्टेट के बाहर के स्टेट से कितने बच्चे वहां पे पढ़ने आ रहे हैं और हमारी कंट्री से बाहर की कंट्रीज मतलब फॉरेन कंट्रीज से पढ़ने के लिए कितने बच्चे वहां पे आ रहे हैं। तो मान लो महाराष्ट्र में कोई इंस्टीट्यूट है, तो उस इंस्टीट्यूट में रीजनल डाइवर्सिटी को कैलकुलेट करने के लिए महाराष्ट्र के अलावा जो बाकी स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज हैं इंडिया की, वहां से कितने बच्चे पढ़ने आ रहे हैं इस बात को फैक्टर में लाया जाता है, और इंडिया के बाहर से कितने बच्चे इस इंस्टीट्यूट में पढ़ने आ रहे हैं इसके लिए लाया जाता है इस बात को। और किस हिसाब से लाया जाता है, तो रीजनल डाइवर्सिटी को कैलकुलेट करने के लिए फॉर्मूला है 25 into fraction of students enrolled from other states plus 5 into fraction of students enrolled from other countries. तो ये फॉर्मूला है यहाँ पे रीजनल डाइवर्सिटी को कैलकुलेट करने का। ठीक है भाई, क्या ये फॉर्मूला सही है? ऑथर के हिसाब से फॉर्मूला सही नहीं है, क्योंकि यहाँ पे this formula calculates the regional diversity of states not on the basis of state wise representation by students at the institutions, but on the basis of percentage of Indian students, percentage of the total students enrolled from all states except the state the institution located in. मतलब कि महाराष्ट्र के अंदर बाकी स्टेट से कितने बच्चे आ रहे हैं केवल इसका फ्रैक्शन देखा जाता है, लेकिन बाकी स्टेट्स में से किस किस स्टेट से बच्चे आ रहे हैं ये नहीं देखा जाता है। तो मान लीजिए दिल्ली में कोई इंस्टीट्यूट है, एग्जाम्पल यहां पे दे रखा है आर्टिकल में, दिल्ली में कोई इंस्टीट्यूट है जिसमें बच्चे पढ़ते हैं 100, और उन 100 में से मान लो 99 बच्चे उत्तर प्रदेश के हैं, तो क्या हो जाएगा कि भाई बड़ी अच्छी इसकी रीजनल डाइवर्सिटी हो गई। बट ये अच्छी कैसे हुई? अरे 99 के 99 बच्चे तो उत्तर प्रदेश से आ रहे हैं, अच्छी तो तब होती ना जब देश के सारे स्टेट्स का यहां पर रिप्रेजेंटेशन होता। एक पॉइंट यहां पे आपको क्लियर हो जाना चाहिए। उसके बाद देखिए क्या बताया जा रहा है, NIRF की इंप्रूव ये एक्यूरेसी को बढ़ाने के लिए यहां पे दो क्वेश्चंस हैं बनते हैं। One, from how many states have students come to study to the institutions, ये मैंने आपको अभी बताया कि भैया अगर दिल्ली में या महाराष्ट्र में बाहर से बच्चा पढ़ने के लिए आ रहा है तो ये मैटर करता है कि कितने अलग-अलग स्टेट से आया। अगर किसी एक ही स्टेट से बहुत सारे बच्चे पढ़ने आ रहे हैं तो क्या बात की डाइवर्सिटी। दूसरा, the answer to this will give us what we can term as horizontal regional diversity. Here we take a bird eye view of geographical area of India and we count the states represented by one one more students studying at the institutions. However, this alone will not help comprehensively assess regional diversity. पहली बात कि हमको ये देखना है कि भाई एक पर्टिकुलर स्टेट में, मान लो मैंने महाराष्ट्र वाले कॉलेज की बात की, जिसमें मैं अपना एग्जाम्पल देता हूँ, 200 बच्चे पढ़ते हैं, 200 में से 180 बच्चे बाहर से आए, मतलब इस स्टेट के बाहर से आए, ओके। अभी इन 180 में से कुछ फॉरेन वाले होंगे जो बाकी बचे हुए हैं, मान लो ज्यादातर आपके आ रहे हैं ये मान लो आंध्र प्रदेश से और उत्तर प्रदेश से, बाकी स्टेट से मान लो कोई बच्चा आ ही नहीं रहा है, तो ये प्रॉपर रीजनल डाइवर्सिटी नहीं हुई। रीजनल डाइवर्सिटी ये होगी जब बाकी जितने भी स्टेट्स हैं सबसे थोड़े थोड़े बच्चे, 10 यूपी से, 10 आंध्र प्रदेश से, 15 तमिलनाडु से, इस प्रकार से डाइवर्सिटी में बच्चे आए तो बात होती है। अब जब डाइवर्सिटी में बच्चे आते हैं तब हम एक्चुअली में सेग्रीगेट करके देख पाते हैं कि हॉरिजॉन्टल रीजनल डाइवर्सिटी कितनी है। हॉरिजॉन्टल रीजनल डाइवर्सिटी का मतलब क्या हो गया कि भाई आंध्र प्रदेश से कितने बच्चे, यूपी से कितने बच्चे, आपका ये जम्मू एंड कश्मीर से कितने बच्चे, तमिलनाडु से कितने, केरला से कितने, चंडीगढ़ से कितने। तो ये हॉरिजॉन्टल डाइवर्सिटी है कि एक पर्टिकुलर स्टेट में बाकी स्टेट्स के बच्चे आ रहे हैं तो अलग-अलग स्टेट से कितने आए, ये तो हो गई हॉरिजॉन्टल डाइवर्सिटी। लेकिन यहाँ पे चीजें सॉर्ट आउट नहीं होती, एक होती है वर्टिकल डाइवर्सिटी। अगर मान लो महाराष्ट्र में पढ़ने वाला बच्चा उत्तर प्रदेश से आ रहा है तो हो सकता है वो बच्चा उत्तर प्रदेश के लखनऊ जिले में रहता हो, या हो सकता है कि वो बिल्कुल ही बीहड़ गोंडा के किसी सब रीजनल गांव में जाके रहता हो। तो अब ये भी तो देखना जरूरी है यहाँ पे कि वो मेट्रोपॉलिटन इलाके से आ रहा है या फिर वो किसी सबर्बन इलाके से आ रहा है या बिल्कुल ही किसी रूरल इलाके से आ रहा है। हमारी नेशनल डेवलपमेंट के लिए हॉरिजॉन्टल रीजनल डाइवर्सिटी के साथ साथ वर्टिकल रीजनल डाइवर्सिटी भी उतनी ही इंपॉर्टेंट होती है। अगर सारे के सारे बच्चे टायर वन सिटी से आ रहे हैं तो टायर टू और टायर थ्री सिटीज को कौन सोच पूछेगा। टायर वन मतलब आप मान लो बेंगलोर, मुंबई ऐसे शहर हो गए, तो यहाँ पे ज्यादा पढ़ाई लिखाई की अपॉर्चुनिटीज है, यहाँ पे जो लोग रहते हैं वो थोड़ा ज्यादा पैसा कमाते हैं, पढ़ाई पे ज्यादा खर्च कर सकते हैं, तो सब बच्चे अगर टायर वन से आ रहे हैं तो टायर टू और टायर थ्री जो सबर्बन और रीजनल, रीजनल रूरल इलाके वाले जो लोग हैं वो मिस हो जाएंगे। तो हमें एक पर्टिकुलर कॉलेज में रीजनल डाइवर्सिटी के फैक्टर के लिए केवल हॉरिजॉन्टल डाइवर्सिटी नहीं देखनी है, वर्टिकल डाइवर्सिटी भी देखनी है। और I hope आपको हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डाइवर्सिटी दोनों का कंसेप्ट यहाँ पे क्लियर हो गया हो। Okay, that will I, that is why I am saying that this article is very important. काफी अच्छा व्यू पॉइंट यहाँ पे दे रखा है। और इस हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डाइवर्सिटी को समझने के लिए दो एग्जाम्पल्स भी दे रखे हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अगर faculty of law Jamia Millia Islamia university की बात की जाए और national law school of India university NLSIU की बात की जाए यहाँ पे, तो इन दोनों जगहों पे ही एक पे हॉरिजॉन्टल डाइवर्सिटी अच्छी है, एक पे वर्टिकल डाइवर्सिटी अच्छी है। देखते हैं कैसे। जैसे कि अगर रीजनल डाइवर्सिटी की रैंकिंग देखी जाए NIRF में जामिया की, तो जामिया ने 30 में से स्कोर किया 17.75, जबकि NLSIU ने स्कोर किया 27.04। तो मतलब NLSIU की रैंकिंग जामिया से बेटर है। चलिए ठीक है, अब यहाँ पे जामिया और NLSIU के जो इंडिकेटर्स हैं उनको अगर देखा जाए तो जामिया की अगर बात करो तो जामिया में पंद्रह स्टेट से बच्चे आके पढ़ रहे हैं, जिसमें से आप कह लो कि 76 परसेंट बच्चों, आप कह लो यूपी, दिल्ली, बिहार से आए। यूपी से 44.7 परसेंट, दिल्ली से 16.1 परसेंट, बिहार से 15.25 परसेंट। तो आप कह सकते हो कि हॉरिजॉन्टल डाइवर्सिटी उतनी अच्छी नहीं है। जामिया में कोई भी बच्चा अरुणाचल प्रदेश का नहीं है, गुजरात का नहीं है, कर्नाटका का नहीं है, तमिलनाडु का नहीं है, तेलंगाना का नहीं है। तो आप कह सकते हैं कि horizontal diversity of Jamia is not very good. Okay, Jamia में साउथ इंडिया की बात की जाए तो पुदुचेरी, लक्षद्वीप और पाँच स्टेट से लगभग एक दशमलव चार परसेंट बच्चे ही आते हैं। तो हॉरिजॉन्टल डाइवर्सिटी जामिया में क्लियरली यहाँ पे वीक नजर आ रही है। ओके, लेकिन अगर आप वर्टिकल रीजनल रिप्रेजेंटेशन की बात करो तो वो जामिया का अच्छा है। जैसे कि फॉर एग्जांपल जामिया में पढ़ने वाले 43 परसेंट बच्चे स्मॉल सिटीज, टाउन्स और विलेजेस से हैं। ओके, तो ये क्या दिखाता है? ये दिखाता है कि जामिया में जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनकी हॉरिजॉन्टल डाइवर्सिटी अच्छी नहीं है, बट उनकी वर्टिकल डाइवर्सिटी अच्छी है। वहीं पे अगर आप एनएलएसआईयू की बात करो, बैंगलोर वाले, तो इसमें 18 परसेंट बच्चे स्मॉल सिटीज, टाउन्स और विलेजेस के हैं, बाकी सब टॉप टाउन्स के हैं। तो इसके चलते वर्टिकल डाइवर्सिटी अगर आप देखो तो एनएलआईएसयू की अच्छी नहीं है। बट अगर आप बात करो कितने स्टेट से एनएलएसआईयू में बच्चे आए हैं, तो 24 स्टेट से एनएलएसआईयू में बच्चे आए हैं। तो डेफिनेटली एनएलएसआईयू बंगलोर वाली वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन में पुअरली परफॉर्म कर रही है, बट हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन में अच्छी परफॉर्म कर रही है। जामिया हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन में अच्छी परफॉर्म कर रही थी, बट वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन में खराब परफॉर्म कर रही थी। आई होप चीजें मैं आपको ठीक तरीके से यहां पे समझा पाया हूं। अगर मैं ये समझा पाया हूं, वेल एंड गुड। ओके, अब एक और खास बात यहां पे उठती है, ये वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन तो हमने समझ लिया, लेकिन इस वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन को कैलकुलेट करना भी अपने आप में मुश्किल काम है। आप बोलोगे वो कैसे, तो समझिए, अगर आप डाइवर्स रीजनल डाइवर्सिटी को कैलकुलेट कर रहे हो, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल डाइवर्सिटी को कैलकुलेट कर रहे हो, तो आपको कुछ और मेथोडोलॉजिकल चीजों पे क्लैरिटी लानी पड़ेगी। जैसे कि फॉर एग्जांपल आप ये कैसे करोगे, बताओगे कि कौन सी सिटी, कौन से टाउन और कौन से विलेज का है बच्चा। क्योंकि आज की डेट में एक बच्चा पैदा कहीं हुआ हुआ होता है, पढ़ा उसने कहीं और होता है, तो उसने अपनी दसवीं बारहवीं कक्षा पढ़ रखी किसी एक सिटी से, फिर वो ग्रेजुएशन पढ़ने कहीं और चला गया, नौकरी वो कहीं और कर रहा है, तो ये भी तो प्रॉब्लम है ना। तो एक बच्चा जो कि एक यूनिवर्सिटी में आया है, उसने अपनी एजुकेशन स्कूलिंग किसी एक पर्टिकुलर सिटी से कही, तो बिहार में मान लो कि मुंगेर जिले में वो पैदा हुआ, मुंगेर जिले के पास यूपी के लखनऊ में जिले में जाके उसने अपनी स्कूलिंग की, ठीक है, और उसके बाद वो जामिया में पढ़ने पहुंच गया, तो कहां का मानोगे उसको, बिहार का मानोगे कि यूपी का मानोगे? ये भी यहां पे एक आप कह सकते हो कि बड़ा चैलेंज हो जाता है कि किस प्रकार से आप इस रैंकिंग में इस रीजनल डाइवर्सिटी के पैरामीटर्स को फिक्स करोगे। तो बच्चा बॉर्न कहाँ हुआ, उसका करंट प्लेस ऑफ रेजिडेंस, कहाँ से उसने अपना हाई स्कूल कंप्लीट किया, ये सब चीजें अलग-अलग हो सकती हैं। ठीक है भाई, उसके माँ-बाप कहाँ जन्मे थे, किस फैक्टर के हिसाब से आप NIRF के अंदर चीजें लेके आओगे। तो कुल मिला के यहाँ पे वैसे तो ऑथर एंड में कह रहे हैं कि भाई देखिए जो पाँच पैरामीटर्स NIRF में डिसाइड किए गए वो पाँच पैरामीटर्स अच्छे हैं, बस उन पाँच पैरामीटर्स के जो सब पैरामीटर्स हैं वहाँ पे इंप्रूवमेंट की जरूरत है। और एक में इंप्रूवमेंट यहाँ पे काफी वैलिड पॉइंट्स के बेसिस पे हसनैन खान ने दे रखा है, हुसैन अनीस खान ने दे रखा है। मैं बोलूँगा कि बहुत अच्छा ये एक आर्टिकल था, बहुत अच्छा एक ऑब्जर्वेशन, इसको मैं यहाँ पे बताऊँगा। नेक्स्ट बात करते हैं revitalising PM Kusum, we can unlock the schemes promises in many ways. PM Kusum scheme की यहाँ पे बात हो रही है, क्या बात हो रही है इसको थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। तो अभी recently union minister of power new and renewable energy, okay, इन्होंने रिसेंटली रिव्यू की है the progress of PM Kusum scheme and reaffirm the government's commitment to accelerating solar pump adoption. भैया सोलर पंप के एडॉप्शन को एक्सेलरेट करने के लिए बात की गई है PM-KUSUM स्कीम के अंदर। वैसे तो अगर आप बात करो तो PM-KUSUM स्कीम को उन्नीस, 2019 में लॉन्च किया गया था। It helps farmers access reliable daytime solar power for irrigation, reduce power subsidies and decarbonize agriculture. तो दिन के समय पे सूरज की किरण होती है, उस सूरज की किरण से आप सोलर पंप चलाओ। जब सूरज की किरण से आप सोलर पंप चलवाओगे तो आप इलेक्ट्रिसिटी ग्रिड से इलेक्ट्रिसिटी नहीं खींचोगे, तो कार्बन एमिशंस कम होंगे, पावर सब्सिडीज में किसान का पैसा कम खत्म होगा, एग्रीकल्चर ओवरऑल डीकार्बोनाइज होगा। ये सारी बातें यहाँ पे बताई जा रही हैं। तो इसी लॉजिक के साथ यहाँ पे PM-KUSUM स्कीम को लॉन्च किया गया था। बट ओवरऑल इसकी इंप्लीमेंटेशन में कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं, अपफ्रंट पेमेंट्स यहाँ पे करनी पड़ती हैं। जब भी देखिए आप ग्राउंड लेवल पे ओवरऑल कोई सोलर इक्विपमेंट लगाओगे तो उसमें पैसा लगेगा, उसमें थोड़ा पैसा राज्य की सरकार देगी, थोड़ा पैसा किसान देगा। अभी कोरोना के पेंडेमिक के समय पे ना किसान के पास पैसा है और ना राज्य की सर, ना राज्य की सरकारों के पास पैसा है, तो उसकी ये जो स्कीम है PM-KUSUM, ये उतनी सही तरीके से इंप्लीमेंट हो नहीं पा रही है। तो जो भी यहाँ पे प्रॉब्लम्स आ रही हैं PM-KUSUM स्कीम के इंप्लीमेंटेशन में, उसको कैसे सॉर्ट आउट किया जाए। तो PM-KUSUM जो है वो आप देखिए जिस भी टर्म्स में इसके प्रोविजंस है उन प्रोविजंस के हिसाब से इसकी प्रॉब्लम्स को समझने की कोशिश करते हैं। PM-KUSUM स्कीम फार्मर्स को इंसेंटिव देती है कि आप सोलर पावर पंप्स और प्लांट्स को अपने फील्ड में लगाइए, लेकिन इन इंसेंटिव्स को बिल्कुल फ्री में नहीं बांटा गया है, थोड़ा बहुत पैसा किसान को अपनी जेब से भी निकालना पड़ेगा। और तीन प्रकार के डिप्लॉयमेंट मॉडल्स हैं यहाँ पे PM-KUSUM स्कीम के। एक तो है कि किसान यहाँ पे ऑफ ग्रिड सोलर पंप्स लगा सकते हैं, दूसरा सोलराइज्ड एग्रीकल्चर फीडर्स लगा सकते हैं, तीसरा ग्रिड कनेक्टेड पंप्स लगा सकते हैं। तो ये दो जो है ना आपके सोलराइज्ड एग्रीकल्चर फीडर्स और ग्रिड कनेक्टेड पंप्स, इनको आप एक कैटेगरी में रखो और ऑफ ग्रिड सोलर पंप्स को अलग कैटेगरी में रखो। क्योंकि जो दो हैं आपके सोलराइज्ड एग्रीकल्चरल फीडर्स और एक ग्रिड कनेक्टेड पंप्स, यहाँ पे क्या है कि जो सोलर एनर्जी पैदा करके पंप चलाया जा रहा है, जितनी एक्स्ट्रा सोलर एनर्जी पैदा हो रही है ना, उसको ग्रिड में फ़ीड किया जा सकता है। और उस एक्स्ट्रा सोलर एनर्जी का जो भी ग्रिड का संचालक होगा, वो पैसा पे कर देगा किसको? इन फार्मर्स को। तो एक रेवोल्यूशनरी स्कीम रेवोल्यूशनरी स्कीम में एक जगह पे बहुत सारे ग्रिड कनेक्टेड सोलर पंप्स अगर आप लगा देते हो या सोलराइज्ड एग्रीकल्चर फीडर्स लगा देते हो तो होगा ये कि किसी एक पर्टिकुलर रीजन के सोलर पंप्स मान लो इलेक्ट्रिसिटी पैदा कर रहे हैं और उससे आपने पानी निकाल लिया जितना आपको काम था। जितनी एक्स्ट्रा बिजली थी उतनी आपने ग्रिड में इंसर्ट कर दी। तो ग्रिड में इंसर्ट कर दी तो उस एक्स्ट्रा बिजली को उस ग्रिड के माध्यम से कहीं और ट्रांसफ़र करके इस्तेमाल किया जा सकता है। और इसका जो पैसा होगा एक्स्ट्रा वो किसानों को दे दिया जाएगा जिन्होंने सोलर पंप लगवाए हैं। और दूसरा तरीका क्या है? Off grid solar pumps. Off grid solar pumps में ग्रिड कनेक्टेड पंप्स नहीं है। सीधे सीधे लोकल लेवल पे आपने एक सोलर प्लांट लगा लिया, उससे ओवरऑल बिजली पैदा हुई, उस बिजली से आपने सोलर पंप चलाया और काम वहीं पर खत्म हो गया। अब अगर आप ऑफ़ ग्रिड सोलर पंप की बात करो तो ये सबसे ज़्यादा पॉपुलर है, क्योंकि इसमें सबसे कम खर्चा है और ओवरऑल इसको इंप्लीमेंट करना इन तीनों में सबसे आसान है कंपेरेटिवली। अब तक ऑफ़ ग्रिड पंप लगाए जा चुके हैं दो लाख अस्सी हज़ार, जबकि टारगेट ये था कि 2022 तक 2 मिलियन ऑफ़ ग्रिड पंप लगाए जाएँगे 20 लाख ऑफ़ ग्रिड पंप लगाए जाएँगे, लेकिन टारगेट तो देखो यहाँ पे पूरा हो नहीं पा रहा है। उसका रीजन क्या है? रीजन ये है कि किसानों में भाई अवेयरनेस थोड़ी कम है। ओवरऑल किसानों को 30 से 40 परसेंट जो अपफ्रंट कॉस्ट उठानी पड़ती है वो सोलर पंप को लगवाने की, उतना किसानों के पास यहाँ पे पैसा नहीं है। और राज्य की सरकारों के पास भी कोरोना के पैंडेमिक के समय पे बहुत लिमिटेड पैसा बचा, तो राज्य की सरकारें भी यहाँ पे चीजों को इंप्लीमेंट नहीं कर पाई। ठीक है भाई। फिर अगर आप बाकी दोनों स्कीम की बात करो, सोलर फीडर्स की बात कर लो या ग्रिड कनेक्टेड पंप्स की बात कर लो, तो इसके लिए बहुत ही कम राज्य की सरकारों ने टेंडर और कमीशन प्रोजेक्ट्स निकाले, जो कि सोलराइज्ड एग्रीकल्चर फीडर और ग्रिड कनेक्टेड पंप, यहाँ पे प्रॉपर कंपनी को आके पूरा सिस्टम इंस्टॉल करना पड़ेगा, केवल किसान के बस की बात यहाँ पे नहीं रह जाती है। तो ओवरऑल इस पूरी PM-KUSUM स्कीम को रिवाइटलाइज करने के लिए पाँच इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स के ऊपर बातचीत कर रहा है ऑथर। इन पाँच पैरामीटर्स के थ्रू यहाँ पे ऑथर बताने की कोशिश कर रहा है कि क्या प्रॉब्लम्स है और इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व कैसे किया जा सकता है। पहला, स्कीम की डेडलाइन को आप एक्सटेंड करो, तो जो डेडलाइन 2022 तक की थी PM-KUSUM की, इसको आपको आगे एक्सटेंड करो, और आगे एक्सटेंड करना बनता भी है। उसका रीजन यहाँ पे यह कि एक तो कोविड रिलेटेड चैलेंजेस आ गए, दूसरा हमारे जो डिस्कॉम है, अब आप बोलोगे डिस्कॉम क्या होते हैं, तो डिस्कॉम होती है पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज। ये जो ग्रिड वगैरह है ना, ये पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज लगाती हैं। दिल्ली में एक कंपनी है बीएसईएस लिमिटेड, वो पावर डिस्ट्रीब्यूशन का काम करती है दिल्ली में। एक कंपनी आपने ऑल इंडिया लेवल पे सुनी होगी PGCIL, power grid corporation of India limited, ये पूरे इंडिया में पावर डिस्ट्रीब्यूशन का काम होती है, तो इनके ग्रिड्स होते हैं। अब इन पावर डिस्कॉम्स का काम क्या है कि भाई ये मीडिएटर की तरह काम करती है, जिसको इलेक्ट्रिसिटी चाहिए उसको इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करना और जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कर रहा है उससे खरीदना, और बीच में मीडिएटर की तरह काम कर रही है पीजीसीआईएल। तो अगर ये जो सोलर प्लांट्स ग्राउंड लेवल पे लगाए जा रहे हैं, इनको अगर आपको सक्सेसफुल बनाना है तो भाई यहाँ पे ग्रिड का बहुत इंपॉर्टेंट काम है। अब 2022 तक की सारी इलेक्ट्रिसिटी ये जो ग्रिड्स हैं वो ऑलरेडी खरीद चुकी हैं, तो बहुत कम चांसेस है कि सोलर कनेक्टेड ग्रिड से इलेक्ट्रिसिटी खरीदेंगे। देखिए ये पूरा का पूरा मॉडल आपका प्रॉफिट के पोटेंशियल पे चलता है। अब समझिए, मान लीजिए किसी एक पर्टिकुलर रीजन में बहुत सारे सोलराइज्ड एग्रीकल्चर फीडर लगा दिए और ग्रिड कनेक्टेड सोलर पंप लगा दिए, और थोड़ी बहुत एक्स्ट्रा इलेक्ट्रिसिटी जो बच रही थी वो फार्मर्स ने ग्रिड में इंजेक्ट कर दी। लेकिन ग्रिड में उस इलेक्ट्रिसिटी को खरीदने वाला भी प्लेयर चाहिए। अगर कोई खरीद नहीं रहा है तो इन किसानों का एक्सेस इलेक्ट्रिसिटी पैदा करने का कोई फायदा नहीं रहेगा। और 2022 तक की इलेक्ट्रिसिटी ऑलरेडी ये ग्रिड्स खरीद चुकी है, तो यहाँ पे टाइमलाइंस को आगे एक्सटेंड करने को बोला गया। ठीक है भाई, एक बात तो यहाँ पे ये हो गई। दूसरी बात यहाँ पे बताई जा रही है creating a level playing field for distributed solar plants. तो पहले वाले में 2022 के बाद अगर आप स्कीम एक्सटेंड करते हो और सरकार प्रॉपर तरीके से इंप्लीमेंटेशन करती है तो पावर ग्रिड्स के पास एक ऑप्शन रहेगा कि ठीक है भाई, ये जो सोलराइज्ड एग्रीकल्चर फीडर है और जो ग्रिड कनेक्टेड सोलर पंप्स हैं, इनकी एक्सेस इलेक्ट्रिसिटी को इस्तेमाल करके हम खरीद के बांट सकते हैं। प्लस दो प्रकार के यहाँ पे सोलर प्लांट्स होते हैं। एक होता है यूटिलिटी मॉडल, ठीक है भाई, एक होता है आपका यूटिलिटी मॉडल, दूसरा होता है आपका डिस्ट्रीब्यूटेड सोलर मॉडल। अब ये क्या चीज है, यूटिलिटी मॉडल और डिस्ट्रीब्यूटेड सोलर मॉडल के बीच का फर्क समझिए। कोई बड़े स्केल पे अगर मान लो सोलर पावर प्लांट बन रहा है जहाँ पे लाखों करोड़ों की तादाद में सोलर पैनल लगे हैं, वो ऑर्गेनाइज तरीके से सोलर एनर्जी पैदा कर रहा है और उस सोलर एनर्जी को एक ग्रिड खरीद रहा है, मान लो पीजीसीआईएल खरीद रहा है, ये हो गया आपका यूटिलिटी मॉडल। दूसरा मॉडल होता है डिस्ट्रीब्यूटेड मॉडल। डिस्ट्रीब्यूटेड मॉडल में किसी सेंट्रलाइज्ड जगह से आपकी इलेक्ट्रिसिटी पैदा नहीं हो रही है, छोटे छोटे पॉकेट से, छोटे छोटे पॉकेट से जो एक्सेस इलेक्ट्रिसिटी पैदा हो रही है वो पॉकेट्स ग्रिड में फीड कर रहे हैं और फिर वो एक्सेस इलेक्ट्रिसिटी को दूसरी जगहों पर ट्रांसफर करने वाली बात हो रही है। अब समझिए बात को, यूटिलिटी मॉडल और डिस्ट्रीब्यूटेड मॉडल में यूटिलिटी मॉडल को फायदा है। पहली बात तो यूटिलिटी मॉडल के ऊपर इंटरस्टेट ट्रांसमिशन सिस्टम चार्जेस नहीं लगते हैं। आपको पता है कि हमारे देश में जो हमारी भारत सरकार है वो सोलर एनर्जी को प्रमोट कर रही है, तो जो सोलर एनर्जी बना रहा है और जो सोलर एनर्जी खरीद रहा है, इन दोनों को ही अलग-अलग प्रकार के इंसेंटिव, इंसेंटिव्स दे रही है हमारी सरकार। जरूरी भी है भाई, क्लाइमेट चेंज को टैकल करना है। तो अगर एक ग्रिड कनेक्टेड, एक ग्रिड प्लेयर से पीजीसीआईएल या बीएसईएस जैसे पेयर से जो कि इलेक्ट्रिसिटी खरीदते हैं और प्रोवाइडर्स को प्रोवाइड करते हैं, इनसे अगर आप पूछोगे कि आप कौन से तरीके के ये सोलर प्लांट से इलेक्ट्रिसिटी खरीदना चाहोगे, वो बोलेंगे हमको यूटिलिटी से खरीदना है, क्योंकि यूटिलिटी से बल्क में इलेक्ट्रिसिटी पैदा हो रही है और एक कंटिन्यूस सप्लाई इलेक्ट्रिसिटी की। वहीं पे जो डिस्ट्रीब्यूटेड सोलर प्लांट होते हैं कि मान लो बिहार के मुंगेर जिले में थोड़े बहुत आपके सोलर पंप लगे तो एक्स्ट्रा एनर्जी आ गई, फिर उससे 200 किलोमीटर दूर कहीं और से आ गई, यूपी से आ गई, तो छोटे छोटे पॉकेट से एक्सेस इलेक्ट्रिसिटी आ रही है और ग्रिड में फीड हो रही है। तो पहली बात तो यहाँ पे प्राइसिंग का इशू उठना है कि मान लो किसी पर्टिकुलर लोकल इलाके में ये जो डिस्ट्रीब्यूटेड सोलर मॉडल है PM-KUSUM स्कीम वाले, मान लो थोड़ी एक्स्ट्रा इलेक्ट्रिसिटी आ भी जाती है तो उसके बदले में किसानों को कितना पैसा दोगे, एक तो ये सवाल उठता है। दूसरा, यहां से कितनी इलेक्ट्रिसिटी आएगी इसके बाद पे क्लैरिटी नहीं है। देखिए जो ये ग्रिड्स होते हैं पीजीसीआईएल जैसे, इनको पता होना चाहिए कि यहां से इतनी इलेक्ट्रिसिटी हमको मिल जाएगी, क्योंकि इनके टारगेट सेट होते हैं। इनको पता होता है कि इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड इतनी है और हमको इतनी इलेक्ट्रिसिटी चाहिए। अब इनको मालूम ही नहीं है कि अलग-अलग लोकल फैक्टर से कितनी अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी आएगी। तो कहीं पे मान लो एग्रीकल्चरल सीजन आ गया तो उस समय पे ज्यादा पानी खींचना है अंडरग्राउंड से, तो इलेक्ट्रिसिटी एक्सेस पैदा ही नहीं हुई सोलर पंप से। और कभी-कभी मान लो लीन सीजन है तो ज्यादा इरिगेशन वगैरह हो नहीं रहा तो एक्सेस ही इलेक्ट्रिसिटी पैदा हो गई तो ग्रिड में फीड कर दी। तो एक तो प्रॉपर सप्लाई का हमें हिसाब नहीं मालूम होगा, मतलब इन ग्रिड्स को हिसाब नहीं मालूम होगा। इसीलिए ये grids utility power, utility solar power को ज्यादा प्रेफरेंस देते हैं, डिस्ट्रीब्यूटेड सोलर पावर को प्रेफरेंस नहीं देते हैं। इसलिए सरकार के ऊपर रिप्रेजेंटेशन बनता है, मतलब रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि जो रीजनल डिस्ट्रीब्यूटेड सोलर मॉडल्स हैं, यहां पे जो भी इलेक्ट्रिसिटी आ रही है उसको प्रोएक्टिव बेसिस पे खरीदा जाए, किसानों को अच्छा उनकी इलेक्ट्रिसिटी का दाम मिले, ये सब बहुत जरूरी है। यूटिलिटी के फेवर में चीजें करना जरूरी है, but at the same point of time distributed solar power को भी यहां पे यूटिलाइज करवाना सरकार की जिम्मेदारी बनती है, नहीं तो PM-KUSUM जैसी स्कीम का कोई फायदा नहीं रह जाएगा। अगर आपको सोलराइज्ड एग्रीकल्चर फीडर और ग्रिड कनेक्टेड सोलर पंप्स को सक्सेसफुल बनाना है तो जो एक्स्ट्रा सोलर पावर बन रही है उसको बिकवाना सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, नहीं तो कोई फायदा नहीं है यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटेड सोलर प्लांट्स बनाने का। तीसरी बात देखिए यहाँ पे क्या की जा रही है, लैंड रेगुलेशंस को सॉर्ट आउट करना। देखिए एक एग्रीकल्चरल लैंड में एक छोटे से इलाके में सोलर पावर प्लांट लगाना लोकल लेवल पे, अब इसके लिए बहुत सारी लैंड परमिशंस लगेंगी स्टेट गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट से, वो लैंड परमिशंस इमीडिएट बेसिस पे मिलनी चाहिए। अगर उसमें डिले हो रहा है तो भी इस पर्टिकुलर PM-KUSUM स्कीम के अडॉप्शन में समय लग जाएगा। चौथी पॉइंट यहां पे क्या बताई जा रही है, फाइनेंसिंग फार्मर्स कंट्रीब्यूशन। इस प्रकार के सोलर पंप्स को लगाने में 30 से 40% की अपफ्रंट कॉस्ट आती है, ना उसके लिए केंद्र की सरकार की तरफ से ज्यादा पैसा आ रहा है, ना राज्य की सरकार की तरफ से, और भैया फार्मर्स के पास वैसे भी पैसे नहीं रहते हैं। तो कुछ out of the box solutions चाहिए, जैसे कि कर्नाटका में जो पायलट चलाया गया farmer developer special purpose vehicle का, जिसके चलते फार्मर्स को हेल्प दी जा रही है इंस्टॉल करने में solar power plants on their farm. कुछ इस प्रकार का पायलट मॉडल पूरे देश में चलाने की जरूरत है अगर आप इस PM-KUSUM स्कीम को एक सक्सेस बनाना चाहते हो। और पांचवा, Extensively pilot grid connected solar pumps. Current obstacles to their adoption includes concerns about their economic viability in the presence of high farm subsidies and farmers' potential unwillingness to feed in surplus power. समझिए बात को। अब मान लो कि इन सोलर पंप्स के थ्रू ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी आ गई फार्मर्स के पास, तो फार्मर्स क्या सोचेंगे, भारत सरकार कैसे सोच रही है कि जितना पानी निकालना है उतना निकाल दिया और बाकी एक्स्ट्रा इलेक्ट्रिसिटी बेच दी। अब मान लो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रिसिटी बेचने से जो पैसा आ रहा है उससे ज्यादा पैसा इस बात पे आने लगे कि ठीक है भाई तुम अपने एग्रीकल्चर इलाके को बढ़ा लो और ज्यादा एग्रीकल्चर करने लगो। तो पहले अगर किसी पर्टिकुलर इलाके में 100 लीटर का इरिगेशन हो रहा था तो अब तो आपके पास सोलर पंप आ गया है, आप ज्यादा पानी खींच पा रहे हो तो 100 की बजाय आपने 150 लीटर वहां पानी डाल दिया, तो यहाँ पे पानी की वेस्टेज शुरू हो जाएगी। कुछ किसान हो सकता है पानी बेचने लगे, पानी बेच के और पानी एक्स्ट्रा इरिगेशन करके वो ज्यादा फायदा कमाने के मूड में रहेंगे, ना कि एक्सेस इलेक्ट्रिसिटी को बेच के। तो यहाँ पे फार्मर्स और ग्रिड और सरकार प्रोएक्टिव इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए। तो कल की डेट में ऐसा ना होने लगे कि सोलर पंप से जो यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी मिल रही है उससे जो एक्सेस पानी पैदा करके या पानी बेचना इन्होंने शुरू कर दिया या पानी वेस्ट करना शुरू कर दिया, तो ये पोटेंशियल जो आप कह सकते हो डिजास्टर्स आउटकम है, ये यहाँ पे नहीं होना चाहिए। फार्मर्स को यहाँ पे अवेयर कराना बहुत ज्यादा जरूरी है कि भाई हमारे देश में पानी की कमी है, आपको पानी को रिस्पॉन्सिबली यूज करना है, एक्सेस इलेक्ट्रिसिटी बेचना ही यहाँ पे बेस्ट ऑप्शन है। तो ये एक कह सकते हो रिस्पॉन्सिबल शेयरिंग मॉडल इंप्लीमेंट करना पड़ेगा राज्य की सरकार, केंद्र की सरकार, जो ग्रिड चलाने वाला पीजीसीएल जैसी कंपनीज और फार्मर्स, सबको यहाँ पे प्रोएक्टिवली इन्वॉल्व होना पड़ेगा, तभी ये चीज सक्सेस यहाँ पे होने वाली है। ठीक है भाई, अगले आर्टिकल पे चलते हैं, high water. India must create a social safety net to manage the fallout of cyclonic storms. भाई क्या बताया जा रहा है यहाँ पे, इसको समझने की कोशिश करते हैं। साइक्लोनिक स्टॉर्म्स के ऊपर बातचीत हो रही है और गुलाब के ऊपर यहाँ पे बातचीत होगी, बहुत ऑब्वियस है। अब ये जो ट्रॉपिकल साइक्लोन्स होते हैं ये हमारे देश के लिए एक परेशानी बन रहे हैं। मॉइस्चर और एनर्जी ये लोग लेके आते हैं, काफी हैवी नुकसान पहुंचाते हैं ये लाइफ्स और प्रॉपर्टीज को। और इस बार जैसे जैसे मानसून वापस जा रहा है, हजारों की तादाद में जो लोगों के ऊपर इंपैक्ट आया साइक्लोन गुलाब का, अभी सितंबर में साइक्लोन आया, सितंबर में ज्यादातर साइक्लोन्स देखे नहीं जाते हैं, बट आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और इनलैंड इलाकों में जो साइक्लोन का इंपैक्ट पड़ा है, इसके इंपैक्ट को यहाँ पे एसेस करने की कोशिश की जा रही है। वैसे ये बहुत मेजर और खतरनाक साइक्लोन नहीं बताया गया, जो विंड स्पीड थी 70 नॉट्स की थी, यास और तोक्तोई के कंपैरिजन में कम खतरनाक था, बट इसने नुकसान मचाया है। पहली बात तो इसने फिशरमैन के लिए सेफ कर, अनसेफ कर दी। आंध्र प्रदेश की कोस्ट लाइन पे फिशरमैन जाके मछलियां नहीं पकड़ पा रहे थे, तो लाइवलीहुड्स का नुकसान हुआ है। कुछ डिस्ट्रेसिंग डेथ्स भी यहाँ पे हुई हैं, कुछ इनएविटेबल मटेरियल लॉसेज यहाँ पे हुए हैं, रिलीफ और रिहेबिलिटेशन के ऊपर ध्यान चल रहा है, और ये सब कोविड नाइनटीन के रिकवरी फेज में हो रहा है।
तो ये सब चीजें प्रॉब्लमेटिक है। साइक्लोन से रिलेटेड जो वेदर सिस्टम प्रॉब्लम्स हुई है ना, उसके चलते काफी नुकसान हुआ है। ट्रेन डाइवर्ट कर दी जाती हैं, इंटरस्टेट रोड लिंक्स टूट जाते हैं, ओवरऑल लोगों की जानें जाती हैं, फूड, शेल्टर और हेल्थ केयर सपोर्ट ये सब टूट जाता है, पूरी की पूरी सप्लाई चेन टूट जाती है। तो यहाँ पे जरूरत क्या है, हर बार हम लोगों ने ये बात करते हैं, क्या हमारे पास ये एडमिनिस्ट्रेटिव कैपेबिलिटी है कि हम इस प्रकार के साइक्लोन्स को टैकल कर सकें? देखिए थोड़ा बहुत तो इंप्रूवमेंट है, बट पूरी तरीके से इंप्रूवमेंट नहीं है। अगर पूरी तरीके से इंप्रूवमेंट होता तो जो लाइफ और प्रॉपर्टी का लॉस है इसको काफी हद तक कम किया जा सकता था। The welcome concern for public health and economic security must lead to strong institutional responses to natural disasters too. देखिए यहाँ पे जरूरत है स्ट्रॉन्ग इंस्टीट्यूशनल रिस्पॉन्सेस की। इंस्टीट्यूशंस को यहाँ पे स्ट्रांग होना पड़ेगा। कितना स्ट्रांग है, अब अलग-अलग राज्य की सरकारें, केंद्र की सरकारें बोलती तो हैं कि हमने एनडीएमए के अंदर, एसडीएमए के अंदर, एनडीआरएफ के अंदर, एसडीआरएफ के अंदर लोग और पैसा डिप्लॉय करके रखा है, हमने साइक्लोन शेल्टर्स बनवाए हैं, समय-समय पे खाना वगैरह प्रोवाइड किया जाता है, लेकिन तब भी जान माल का नुकसान यहाँ पे होता है। अब अगर साइक्लोन अकरेंस की बात की जाए नॉर्थ इंडियन ओशन में, तो ये रहा इक्वेटर, यहाँ है इंडिया, इधर है आपका अरेबियन सी, इधर है आपका बे ऑफ बंगाल। तो ये इक्वेटर के ऊपर जो इंडियन ओशन का पार्ट आता है ये नॉर्थ इंडियन ओशन है। नॉर्थ इंडियन ओशन में अरेबियन सी, बे ऑफ बंगाल दोनों पड़ते हैं। अगर पूरे दुनिया के ट्रॉपिकल साइक्लोन्स की बात की जाए, जिनको अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग नाम से बोला जाता है, टॉर्नेडो बोला जाता है, हरिकेन बोला जाता है, तो ओवरऑल ये जो साइक्लोन्स पूरी दुनिया में आते हैं इसमें से केवल सात परसेंट आप कह सकते हो नॉर्थ इंडियन ओशन में आते हैं। लेकिन नॉर्थ इंडियन ओशन में जो इनका इंपैक्ट होता है वो बहुत डेडली होता है। क्यों? क्योंकि नॉर्थ इंडियन ओशन में एक तो पॉपुलेशन बहुत ज्यादा डेंस है, दूसरा सिटीज और अर्बन इलाकों का जो डेवलपमेंट हो रखा है ना वो इस प्रकार से हुआ हुआ है कि भाई एकदम से अगर एक्सेसिव अमाउंट ऑफ बारिश हो गई तो उस बारिश के आफ्टर इफेक्ट्स फ्लड्स के फॉर्म में हमको नजर आते हैं। क्योंकि पानी के ड्रेन की जो सुविधा है वो हमारे अर्बन फ्लड मैनेजमेंट में करी नहीं गई है, तो उसके चलते ओवरऑल जो डैमेज है वो बहुत ज्यादा नजर आता है। जब चेन्नई में बारिश हुई थी 2015 के लगभग, तब हमने ये चीजें देखने को मिली थी। अभी जब साइक्लोन अम्फन आया था वेस्ट बंगाल में, तब हमें ज्यादा चीजें देखने को मिली थी। और उसके बाद जब रिलीफ मटेरियल को डिस्ट्रीब्यूट करने की बात आई तो वहां पे भी करप्शन हो रहा था। और क्लाइमेट चेंज तो यहाँ पे सारा का सारा बवाल मचा ही रहा है। जो ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन है वो तो प्रॉब्लम यहाँ पे क्रिएट कर ही रहा है। तो कुल मिला के ये सारी की सारी प्रॉब्लम्स है जिसको एज अ ग्रुप हमने सॉर्ट आउट करने की जरूरत है। फिर आईपीसीसी ने भी अपनी जो साइंटिफिक रिपोर्ट है 1.5 डिग्री वार्मिंग पे, उस पर यह बोला है कि with a high degree of confidence that changes in the climate system, including the proportion of tropical cyclones, would experience a larger impact from increased warming. जैसे जैसे ये ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगी, वैसे वैसे इन जो साइक्लोन्स के इंसिडेंसेस हैं वो भी बहुत बढ़ने वाले हैं। और एक और यहाँ पे कह सकते हैं ऑब्जर्वेशन निकल के आ रहा है कि अरेबियन सी में जो नंबर ऑफ साइक्लोन्स है वो बे ऑफ बंगाल से ज्यादा होने वाले हैं आगे आने वाले समय में। 2019 में 8 स्टॉर्म्स ऑफ कंसर्न आए थे। पिछले 5 सालों में अम्फन आप कह सकते हो कि एक सुपर साइक्लोन आया है और आगे आने वाले समय में ऐसे सुपर साइक्लोन्स और भी आएंगे और ज्यादा इंटेंसिटी और फ्रीक्वेंसी के साथ आएंगे। तो ऐसे केसेस में केंद्र की सरकार की और राज्य की सरकार की दोनों की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि जो हाई लेवल पे इन कम्युनिटीज का नुकसान होता है, तबाही मचती है, डिजास्टर रिस्पॉन्स यहाँ पे प्रोएक्टिव होना चाहिए, समय पे लोगों को मदद मिलनी चाहिए, इंस्टीट्यूशनल सेक्टर्स यहाँ, ये स्ट्रक्चर्स यहाँ पे एकदम खड़े होने चाहिए और हमारा अर्बन मैनेजमेंट भी एकदम प्रॉपर होना चाहिए ताकि वास्ट क्वांटिटी ऑफ वाटर अगर रेनफॉल के थ्रू आता है तो उसको हम लोग डील कर सकें। अब बोलते तो हम लोग हैं कि ये होना चाहिए वो होना चाहिए, होता उतने प्रोएक्टिव लेवल पे है नहीं, ये मैं और आप दोनों लोग जानते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं, the Quad could end up running out of steam. It has too many items on its agenda and with the announcement of AUKUS faces the danger of becoming a talk shock. देखिए ये सिंपल सा आर्टिकल है, जैसा कि मैंने बताया AUKUS बना है और AUKUS के आने से QUAD पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा। देखिए साफ बात यह है कि यूएस ने यहाँ पे प्रोएक्टिवनेस के थ्रू AUKUS बनाया है। जो बाइडेन का तगड़ा इंटरनेशनल क्रिटिसिज्म हो रहा है, जो बाइडेन को यूएस का सबसे कमजोर राष्ट्रपति समझा जा रहा है, तो यहाँ पे जो बाइडेन के लिए बहुत ज्यादा जरूरी था कि वो कुछ सीरियस स्टेप्स लें। अमेरिका के एश्योरेंसेस के चलते कुछ कंट्रीज ने अपनी स्पाइन दिखाई है चाइना के खिलाफ खड़े होने में, और उनमें से एक कंट्री है ऑस्ट्रेलिया। क्या आपको पता होना चाहिए कि पिछले साल से ही ऑस्ट्रेलिया काफी हद तक चाइना के अगेंस्ट एक पुशबैक कर रहा है। चाइना ने ऑस्ट्रेलिया से आने वाले बहुत सारे गुड्स के ऊपर इंपोर्ट बैन भी लगा दिया, तब भी ऑस्ट्रेलिया झुका नहीं चाइना के सामने। जब अफगानिस्तान का फियास्को हुआ और जो बाइडेन को कमजोर समझा गया, उस समय पे जो बाइडेन के लिए अपनी इमेज को बचाना बहुत जरूरी था, और तब आई ये AUKUS नाम की डील, जिसके चलते ऑस्ट्रेलिया को एक सबमरीन टेक्नोलॉजी देने की बात की जा रही है, न्यूक्लियर पावर सबमरीन टेक्नोलॉजी देने की बात की जा रही है। ये बहुत बड़ा डिसीजन है। बहुत बड़ा डिसीजन क्यों है? क्योंकि आगे आने वाले समय में चाइना ऑस्ट्रेलिया के ऊपर अपनी बादशाहत, तानाशाही, दादागिरी नहीं दिखा पाएगा। एक बार अगर ऑस्ट्रेलिया के पास न्यूक्लियर पावर सबमरीन आ गई तो चाइना के अगेंस्ट एक पुशबैक ऑस्ट्रेलिया की तरफ से आएगा, जो कि इंडिया के फेवर में है। ओवरऑल AUKUS के आने से कहीं ना कहीं इंडो पैसिफिक में इंडिया को फायदा होगा, लेकिन लॉन्ग टर्म में अगर AUKUS बहुत ज्यादा मिलिट्रीली स्ट्रांग हो जाता है तो उस केस में QUAD के कंसेप्ट को प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि QUAD में हर चीज ही घुसेड़ दी गई है। प्रॉब्लम यहां पे ये है, QUAD में सब चीज के ऊपर बातचीत हो रही है और एक ग्रुप इफेक्टिव तब होता है जब उसका जो डोमेन हो वो लिमिटेड हो। QUAD की बात की जाए तो ना ही QUAD का कोई सचिवालय है, शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन जैसा कोई सेक्रेटेरिएट नहीं है, कोई QUAD का चार्टर नहीं है। QUAD में हर चीज ही घुसेड़े चले जा रहे हो आप लोग, चाहे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो, चाहे ट्रेड हो, थोड़ा बहुत मिलिट्री की भी बात हो रही है, तो हर चीज ही घुसेड़ रहे हैं QUAD के अंदर। एक सेट पर्पस नहीं आ पा रहा है। प्लस QUAD के अंदर बहुत सारी कंट्रीज चीजें मिलिटराइज करना चाहती हैं, जैसे कि यूएस और ऑस्ट्रेलिया की बात करो तो वो चाहते हैं QUAD मिलिटराइज हो, इंडिया नहीं चाहता QUAD मिलिटराइज हो। अब इंडिया क्यों नहीं चाहता QUAD मिलिटराइज हो? क्योंकि देखिए अगर QUAD मिलिटराइज होगा तो ओवरऑल मिलिट्री लेवल पे एंगेजमेंट बढ़ेगा। अब उस मिलिट्री लेवल के एंगेजमेंट में इंडिया को हाईटेक टेक्नोलॉजी मिले डिफेंस की यूएस की तो तो इंडिया का कुछ फायदा है, वो यूएस इतनी आसानी से देने वाला है नहीं। बेफिजूल में इस मिलिट्री डील में इन्वॉल्व होके चाइना हमारे ऊपर जो की इंपोर्ट्स हैं वो भेजना बंद कर दे, हमारे ऊपर इकोनॉमिक सैंक्शंस लगाना बंद कर दे, तो ओवरऑल हमारे डेवलपमेंट में प्रॉब्लम आ सकती है। इसलिए QUAD को मिलिटराइज नहीं करना चाहता इंडिया। इंडिया बहुत संभल के चल रहा है, एकदम से चाइना के साथ पंगा लेना ठीक नहीं है। चाइना से हमारे पास बहुत सारे इकोनॉमिक इनपुट्स आते हैं, तो वो इकोनॉमिक इनपुट्स आते रहें, धीरे धीरे हम लोग अपनी इकोनॉमिक और स्ट्रेटेजिक कैपेबिलिटी को बढ़ाएं और फिर पंगा लें, लेकिन इसमें 10 से 12 साल का समय चाहिए। तो तब तक हम QUAD के कंसेप्ट को मिलिटराइज नहीं कर सकते। अगर QUAD पूरी तरीके से मिलिटराइज हो जाता तो शायद AUKUS जैसा कोई पैक्ट साइन ना होता, देर वाज अ चांस। पर चलिए अब AUKUS आ चुका है, तो शॉर्ट टर्म में आप देख सकते हो, या कह लीजिए कुछ हद तक लॉन्ग टर्म में AUKUS डेफिनेटली इंडो पैसिफिक को फ्री करने वाले कंसेप्ट के हिसाब से इंपॉर्टेंट है, क्योंकि चाइना को पुश बैक कर रहा है। और चूंकि कॉन्टिनेंटल स्फीयर्स में एलएसी पे और उत्तराखंड पे जो मैंने आज न्यूज बनाई है, इंडिया ऑलरेडी चाइना से भिड़ रहा है, तो इस रीजन में अगर ओवरऑल मिलिटरीली ऑस्ट्रेलिया थोड़ा स्ट्रांग हो रहा है तो वो चाइना को पुश बैक करेगा। वैसे भी इंडिया ऑस्ट्रेलिया की दोस्ती है, तो इंडिया ऑस्ट्रेलिया में तो कोई ऐसे इश्यूज आएंगे नहीं। लेकिन डेफिनेटली यहाँ पे QUAD की इंपॉर्टेंस कम होगी। तो करने की क्या जरूरत है? करने की जरूरत यह है कि QUAD के जो पैरामीटर्स है उनको तय किया जाए, प्रॉपर इसका चार्टर बनाया जाए, प्रॉपर इसका एक सेक्रेटेरिएट बनाया जाए, क्या इसके काम है इनको डिफाइन किया जाए, ट्रेड में कितना इन्वॉल्व होना है, मिलिट्री में कितना इन्वॉल्व होना है, इसको डिफाइन किया जाए। क्योंकि इंडिया बाकी आप कह सकते हो एग्रीमेंट्स में भी पार्टी नहीं है, जैसे for example RCEP regional comprehensive economic partnership, इसमें इंडिया मेंबर नहीं है ना, हमारा यूरोपियन यूनियन के साथ कोई फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है, ओके, बहुत सारे, ना हमारा अभी तक यूके के साथ कोई फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है, या तो इस प्रकार के इंडिविजुअल हमारे फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स होते हैं। हर दूसरी कंट्री चाहती है कि उनको इंडिया के मार्केट का एक्सेस मिल जाए, लेकिन अपनी टेक्नोलॉजी कोई देना नहीं चाहता, इंडिया के इंडिविजुअल्स को उनकी कंट्री में जाके नौकरी कोई करने नहीं देना चाहता, तो इंडिया भी फ्री ट्रेड एग्रीमेंट जल्दी साइन नहीं करता है। तो इन इश्यूज के चलते हमारी इकोनॉमिक प्रोवेस चाइना के रिस्पेक्ट में थोड़ी कम है। तो लॉन्ग टर्म में अगर QUAD को सस्टेनेबल बनाना है और AUKUS की इंपॉर्टेंस को ज्यादा नहीं बढ़ाना है, तो QUAD के पैरामीटर्स को यहां पे तय करने की जरूरत है, नहीं तो लॉन्ग टर्म में यहाँ पे QUAD इररिलेवेंट हो जाएगा। यही यहाँ पे बताया जा रहा है। So thank you for watching friends, यही था आज आज के इस आर्टिकल में। I hope आपको कुछ ना कुछ यूजफुल जानने को मिला। अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए और हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के हेल्प करें। अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और लाइक बटन दबाए बिना मत जाइएगा। Have a great day, good bye, take care.